पारवती नंदन गणपती के देश में कई मंदिर है जिनकी अपनी ही महिमा है कहीं गणपती के आगे नत्मस्तक होने से ही मुरादे पूरी हो जाती है तो कहीं अपनी गलतियों की माफी मांगने भर से ही गणेशी मन की सारी मुरादे पूरी कर देती है तो आईए जानते हैं बप्पा के चमतकारी मंदिरों के बारे में सिध्धिविनायक मंदिर मुंबई बाद भगवान गणेश की होती है तो दिमाग में सबसे पहले सिध्धिविनायक मंदिर का नाम आता है मुंबई स्थित विगनहरता का यह भव्य और खूपसूरत मंदिर सालों से भक्तों की आस्था का केंद्र बना हुआ है कहा जाता है कि जिन मंदिरों में भगवान गडेश की प्रतिमा की सून दाई तरफ होती है वो मूर्तियां सिध्धिपीट से संबंधित होती है और उन मंदिरों को सिध्धिविनायत कहा जाता है मोती दूंगरी गडेश मंदिर जैपुर छोटी काशी कहे जाने वाले जैपुर में भगवान गडेश का एक ऐसा चमतकारी मंदिर स्थित है जिसके बारे में कहा जाता है कि यह भगवान गडेश के सबसे प्राचीन मंदिरों में से एक है इस मंदिर के बारे में लोगों की असीम शद्धा है इस मंदिर में स्थित भगवान गडेश की मूर्ति को चमतकारी माना गया है इतिहासकार बताते हैं कि इस मंदिर में स्थापित भगवान गडेश की प्रतिमा जैपुर नरेश मादो सिंह प्रथक की रानी के पीहर मावली से 1731 में लाई गई थी मावली में यहाँ प्रतिमा गुजराद से लाई गई थी गडेश टोक मंदिर, गंगतोक इन खूपसूरत और चमतकारी मंदिरों में एक है गंगतोक में स्थित भगवान गडेश का गडेश टोक मंदिर यहाँ खूपसूरत मंदिर नाथुला मार्क पर गंगतोक शहर से लगभग 7 किलोमीटर की दूरी पर मौजूद है यहाँ पर छोटी पहाडी पर प्रथम पूजनिय भगवान श्री गडेश जी एक मंदिर स्थापित है कहा जाता है कि मंदिर को सिक्किम शैली में निर्मित किया गया है मुख्य द्वार से कुछ सीधियां चड़ने के बाद ही गडेश जी मंदिर में पहुँच आती है रंथम भौर गडेश मंदिर राजस्थान वाइल्ड लाइफ के अलावा रंथम भौर नेशनल पार्क अपने मंदिर के लिए भी फेमस है भारी संख्या में भक्त जन यहां गडेश जी के त्रिनेत्र स्वरूप के दर्शन करने आती है करीब 1000 साल पुराना यहां मंदिर रंथम भौर किले में सबसे उचाई पर स्थित है कनिपकम विनायक मंदिर चित्तूर आंधरप्रदेश में मौझूद भगवान गडेश के इस मंदिर को भी चमतकारी माना जाता है वज़ा है इस मंदिर में स्थापित भगवान गडेश की मूर्ती जो लगातार अपना आकार बढ़ा रही है यहीं वज़ा है कि इस मंदर में अलग-अलग आकार के कवच रखे गए हैं इस मंदर के बारे में लोगों के बीच ऐसी मान्यता है कि यहां आने वाले भक्तों के सभी दोहक और पाप भगवान गणेश तुरंथ ही हर लेते हैं लामा